Attack on Titan episode 81। तो यार अब rumbling starts हो चुकी है। एरन के ट्रू इंटेंशन वाकई में अब दुनिया के सामने है। तो इसको लेके साइड कैरेक्टर्स का और जो बाकी लोग हैं उनका क्या रिएक्शन है, इस एपिसोड में फ्रेंड इसी चीज़ को कैप्चर किया गया है। और ये एपिसोड एक तरीके से देखा जाए तो ज़रूरी भी था, क्योंकि ऐसे अगर सब चीज़ जल्दी जल्दी होता रहा तो कुछ पता नहीं चलेगा। तो एपिसोड की शुरुआत में हमें पिछला ही सीन दिखाया जाता है जिसमें एरन सब्जेक्ट्स ऑफ यूमिर को बता रहा होता है कि उसके ट्रू इंटेंशन क्या है। और ये पूरा सीन दिखाने के बाद असली मायने में अब एपिसोड स्टार्ट होता है। शुरुआत में दिखाया जाता है कि मार्लियंस के शहर में जो एल्डियंस रह रहे होते हैं वो आपस में बात करते हैं, जिनमें से एक होते हैं Annie के पापा, और उनसे मतलब काफ़ी डरे हुए होते हैं वो लोग कि अब टाइटन्स आ रहे हैं उनको ख़त्म करने के लिए, तो काफ़ी डर का माहौल होता है। ये सीन शिफ्ट होता है और इस सीन में दिखाया जाता है राइनर और गाबी जो है फाल्को को ढूंढ रहे हैं, और राइनर ने इस अटैक को भी जैसे तैसे सर्वाइव कर लिया है। उसको थोड़ी क्रिटिकल चोट लगी है बट वो अभी ज़िंदा है। तो गाबी राइनर से पूछती है कि कहाँ हो सकता है वो अभी, जिसके जवाब में राइनर बोलता है कि मोस्ट प्रोबेबली उसे पकड़ लिया गया होगा अब, क्योंकि वो one of the nine titan shifter में से एक है, वो उनके काफ़ी काम आ सकता है। तो जीन और कॉनी ने उन्हें ज़रूर पकड़ लिया होगा। उसके बाद यहाँ राइनर का ग्रीफ हमें दिखाया जाता है, वो काफ़ी दुखी है कि एरन ने फाउंडिंग टाइटन की पावर को एक्टिवेट कर दिया है और अब वो पूरी दुनिया को ख़त्म कर देगा, इंक्लूडिंग वो एल्डियन जो कि मार्लिस में रहते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है, राइनर को गाबी एक घर में लेके जाती है, वहीं जो आसपास जो घर बचे हुए हैं अभी, और वहाँ पे वो राइनर उसे बोलता है कि तुम जाओ साउथ के एरिया में, हमारे जो एयरशिप्स है वो है, और तुम पीक के साथ या जो अपने मार्लियन सोल्जर कुछ अगर बचे होंगे उनके साथ यहाँ से चली जाओ, ये पैराडाइज आइलैंड से भाग जाओ और जाके जो बाहर की दुनिया है, जो मार्लियंस है, उनको जाके ये बताओ कि क्या खतरा उनके ऊपर आने वाला है। गाबी जवाब में पूछती है इससे होगा क्या, हमारे पास भागने के लिए कोई जगह ही नहीं है, एरन पूरी दुनिया तबाह करने वाला है। गाबी राइनर से पूछती है कि हम एरन को मार नहीं सकते, इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा। जवाब में राइनर उसे बताता है कि अब चीज़ें हाथ से काफ़ी बाहर निकल चुकी है, एरन अब हर चीज़ कंट्रोल कर सकता है, इंक्लूडिंग एल्डियंस और जो टाइटन्स है उनको भी। तो अब हमारे पास भागने के अलावा कोई रास्ता बचा नहीं है। बट गाबी हार मानने वाला उसमें से है नहीं। ईसायामा ने उसे यही सोच के बनाया था कि वो एरन का फीमेल वर्जन है, तो वो निकल पड़ती है अपनी चोटी एरन के जैसी बांध के फाल्को को ढूंढने के लिए। सीन शिफ्ट होता है, हमें कॉनी, जीन, आर्मिन और Mikasa की कन्वर्सेशन दिखाई जाती है, जिसमें जीन बोल रहा होता है कि एरन ने जो किया और उनके पास इस समय फाल्को भी होता है। बोलता है कि ये मार्लियंस की ही गलती है, ये सब उन्हीं की वजह से हो रहा है कि उन्होंने हमें एक डेविल का टैग दिया और एक मकसद बना लिया कि हमें ख़त्म करना है, तो आज ये उन पर जो बीत रहा है ये उन्हीं की वजह से हो रहा है। एरन ने ये सब हमारे लिए ही किया है क्योंकि ये जो मास जेनोसाइड है इससे बस हमें ही फ़ायदा होगा। जेनोसाइड मतलब नरसंहार, मतलब सबको मार दे रहा है यार वो।
आर्मिन बोलता है लेकिन ये कुछ ज़्यादा हो गया है, मतलब अपने रेस को बचाने के लिए बाकी सारी दुनिया को मार देना। तो जीन उससे पूछता है तो क्या करें हम, एरन का साथ दे? तो अभी ये सारे लोग काफ़ी कंफ्यूज हैं। बाद में बात होती है इनकी कि जो टाइटन्स होते हैं वो जिनको जीक के स्पाइनल फ्लूइड की वजह से अब जो टाइटन बने होते हैं वो जो है इनके सोल्जर्स पे हमला कर रहे होते हैं सर्वे कॉप्स पे। तो ये लोग बात करते हैं कि चलते हैं अब जाके उन्हें हमें मारना ही होगा अपने साथियों को बचाने के लिए। तो आर्मिन पूछता है कि इस बच्चे का क्या करना है, फाल्को का। तो जीन बताता है कि इसे हम अपने साथ रखते हैं, हम इसे कमांडर पिक्सिस को दे सकते हैं जिसकी वजह से वो वापस इंसान बन जाए, ऐसे जो हमारे करीबी लोग हैं। जिस पे कॉनी क्लियर होता है, वो बोलता है कि हम इसे मेरी माँ को देंगे। आपको अगर सीन याद हो तो पिछले सीजन्स में कॉनी की माँ भी टाइटन्स बन चुकी थी और वो एक ऐसी टाइटन बनी थी जो हिल भी नहीं पाती थी, तो वो एक ही जगह पे चार पिछले चार सालों से वहीं पर ही है। तो आर्मिन लेकिन बोलता है कि ये जो है फाल्को जो है ये राइनर और जीक के भाई की तरह है, और अब जब चीज़ें इतनी आगे बढ़ चुकी है तो ये ब्लड शेड को आगे बढ़ाने का कोई फ़ायदा नहीं, हम इसे मार के एक तरीके से ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इसे और बढ़ावा देंगे। कॉनी जिसके जवाब में बोलता है तो तुम कहना क्या चाहते हो, मेरी माँ कोई मैटर नहीं करती, तुम्हें पता नहीं है कि कैसा लगता है पिछले चार सालों से जब भी मैं वापस वहाँ जाता हूँ उन्हें उस हालत में देखना, और तुम शायद भूल रहे हो कि तुम भी बैटोल्ट को खा के ही आज अपनी इस ह्यूमन फॉर्म में हो, वरना तुम भी आज यहाँ नहीं हो। इसके बाद कुछ टाइटन्स फ्रेंड उन पे हमला कर देते हैं, जिसके डाइवर्जन में कॉनी फाल्को को लेके वहाँ से फरार हो जाता है और जीन Mikasa आर्मिन अब उन टाइटन से लड़ने की तैयारी करते हैं। और इसके बाद सीन शिफ्ट हो जाता है, हमें येलेना के उस पोर्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे उसने सर्वे कॉप्स के मेंबर को बंद करके रखा है और अभी वो बिल्कुल मतलब शौक है, उसके तोते उड़े हुए हैं, ये चल क्या रहा है, मतलब जीक का प्लान कैसे फेल हो सकता है, उसे विश्वास ही नहीं हो रहा। ओन्यांकोपुन उससे पूछता है कि हाँ ये फोर्ट ज़्यादा देर तक नहीं टिकेगा, टाइटन्स यहाँ आ रहे हैं और नीचे जो सोल्जर है और हम सब मारे जाएंगे। सोल्जर्स भी काफ़ी डरे हुए होते हैं। अब होता यह है कि दीवार तोड़ के दो टाइटन्स उन्हें देखने भी लगते हैं और उनके लिए काफ़ी हॉरिफाइंग होगा ये सीन, मैं समझ सकता हूँ, मैं भी होता तो। लेकिन यहाँ पे एंड मौके पे फ्रेंड कमांडर सैडिस आ जाते हैं और वो बोलते हैं मैंने तुम्हें टाइटन्स को देख के रोना बिलखना नहीं सिखाया, जल्दी से ओडियम गियर पकड़ो और जो मैंने सिखाया वो करो, इन टाइटन्स को ख़त्म करो, ये तुम्हारे कॉमरेड्स हैं तो इन्हें थोड़ी आज़ादी दो, रेस्ट इन पीस कर दो एकदम। उसके बाद होता यह है कि काया और जो शासक के पिता वगैरह होते हैं ये लोग भी एक टाइटन से बच के भाग रहे होते हैं और ये वही टाइटन होता है जिसने, मतलब ये वही आदमी होता है जिसने अब टाइटन बन गया जिसने अपने फाल्को को उसके भाई को सौंपा था। और काया के साथ एक एक्सीडेंट होता है, वो गिर जाती है उस टाइटन के सामने और उसको ये सब पुरानी बातें याद आ रही होती हैं कि जब ऐसा कुछ था एकदम वो सुन पड़ गई थी, हिल भी नहीं पा रही थी, तब उसे शासा ने बचाया था। वो फिर उसे याद करती है कि प्लीज़ बड़ी बहन आके मुझे बचा लो, बट यहाँ पे अब तो वो है नहीं। तो अब यहाँ एंट्री होती है, हीरोइक एंट्री होती है हमारी गाबी की। और मैं बता रहा हूँ पिछले कुछ एपिसोड में गाबी मुझे सच में अच्छी लगने लगी है। उसके बाद इस लाइफ और डेथ सिचुएशन में जब गाबी अपनी जान पे खेल के काया को बचाती है तो काया को उसके अंदर अपनी बिग सिस्टर साशा की इमेज दिखती है। और इसके बाद होता यह है कि ये इन लोगों को सर्वे कॉप्स के मेंबर्स देख लेते हैं और वो लोग बोलते हैं कि आप लोग यहाँ क्या कर रहे हैं, और वो गाबी को एक तरीके से रिकॉग्नाइज कर लेते हैं और पूछते हैं कि तुम वही मार्लियन इन्वेडर हो। तो बदले में काया चिल्ला के बोलती है नहीं, हम फैमिली है जो कि एक अस्तबल चलाते हैं इस एरिया में और हमें बचाइए प्लीज़, हमें लेके चलिए यहाँ से किसी सेफ जगह में। इसके बाद चलते चलते गाबी अपने इंटेंशन बताती है कि वो यहाँ पे बस फाल्को को रेस्क्यू करने के लिए आई है। और इसी दौरान काया उससे पूछती है कि मैंने तुम्हें मारने की कोशिश करी, मैंने तुम्हारे साथ जैसा व्यवहार किया, फिर भी तुमने मुझे बचाया, सही मायने में तो मैं डेविल हूँ जैसे कि तुम सोचती थी। लेकिन फिर गाबी इसके जवाब में बोलती है नहीं यार, ये कि डेविल तो मैं हूँ, क्योंकि मैंने सिर्फ मार्लियंस का प्रेज पाने के लिए, उनकी वाहवाही पाने के लिए मैंने भी काफ़ी लोगों को मारा है जंग में। जिसके बाद ये बातें दो, दोनों की बातें निकोलो सुन रहा होता है और वो बोलता है कि हम सबके अंदर ही एक डेविल होता है, किसी के अंदर थोड़ा ज़्यादा होता है, किसी के अंदर थोड़ा कम होता है। तो हम सबके अंदर भगवान ने हमें बनाया इसी तरीके से, सबके अंदर अच्छाई और बुराई दोनों चीज़ होती है। तो फिर उसके जवाब में दोनों बच्चे पूछते हैं कि इससे हम डील कैसे करें, तो निकोलो बोलता है कि हमें बस ट्राई करते रहना चाहिए कि ये चीज़ हम पे हावी ना हो जाए। इसी चीज़ को वो थोड़े अपने अपने शब्दों में बोलता है, बट मतलब यही होता है दोनों का। सीन शिफ्ट होता है और येलेना जिसको पता नहीं चल रहा कि ये हो क्या रहा है, कैसे हो रहा है, उसको हमारी Mikasa आके बचा लेती है। और इसके बाद एक फुल ओडीएम गियर का सीन होता है दो तीन मिनट का, जिसमें सारे सर्वे कॉप्स के मेंबर यहाँ यहाँ तहाँ से जो भी लोग बचे होते हैं उनको इकट्ठा करके जीन, Mikasa, आर्मिन जो है लोगों को, मतलब इन लोगों को एक तरीके से मुक्ति दे रहे होते हैं, जिस पोजीशन में अभी है इस मिजरी से इनको निकाल रहे होते हैं। इनमें उनको एक टाइम पे कमांडर पिक्सिस भी देख दिखते हैं, जिनको देख के आर्मिन अपने पुराने टाइम याद करता है कि जब किसी ने इनका साथ नहीं दिया था, सब उनको एक तरीके से मारने के लिए दौड़ पड़े थे, तो इन्होंने उनको बचाया था और इन्हीं के बदौलत ये लोग आज यहाँ पे इतने आगे तक आ चुके हैं। तो ये थंडर स्पीयर की मदद से सभी लोगों को जो है, सभी जो लोग टाइटन्स बन चुके हैं उनको एक तरीके से मुक्ति देते हैं और ये सीन काफ़ी अच्छी हो, अच्छा होता है। और जो इसमें मतलब ओडीएम गियर के सीन काफ़ी टाइम से हमें दिखाए नहीं गए थे, इससे पहले लिबेरियो वाले सीन में हमें थोड़ा सा ही दिखाया गया था। शुरुआत के सीन में तो हमें ये बहुत देखने को मिलते थे, पर इस बार थोड़ा कम था और इस एपिसोड में पूरा ये काफ़ी अच्छे से देखने को मिला हमें ये। नेक्स्ट सीन में अपने सभी कॉमरेड को उनकी मिजरी से बाहर निकलने के बाद सारे जो सर्वे कॉप्स के मेंबर होते हैं एक जगह पे बैठे होते हैं और जो डिस्ट्रक्शन, ये जो तबाही चल रही होती है इसे देख रहे होते हैं। और न्यांकोपुन जीन से पूछता है कि ये चल क्या रहा है, एरन का प्लान क्या है, जिसके जवाब में जीन उसे बताता है तुम उसके प्लान को ही अभी देख रहे हो। और तो न्यांकोपुन पूछता है तो क्या इसमें मेरा होमलैंड भी है जो तबाह हो जाएगा। और इसके जवाब देने से पहले ही फ्लोच वहाँ आ जाता है, वो भी थोड़ी बिगड़ी हुई हालत में होता है, जिसको देख के जीन उससे पूछता है कि तुम बच गए। तो फ्लोच बोलता है कि अभी तो बहुत काम करना बाकी है, अभी एल्डियन को रिस्टोर जो ये पड़ाव शुरू हुआ है इसको पूरे एंड तक ले जाना है, मैं इतनी जल्दी नहीं मर सकता।
और जो फ्लोच है वो येलेना पे वही होती है, वो उसके ऊपर बंदूक तान के बोलता है कि जो भी तुम्हारे साथी वॉलेंटियर्स हैं उनको जल्दी से यहाँ पे इकट्ठा करो। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है, जो साशा के पापा होते हैं वो Mikasa और आर्मिन को एक जगह पे लेके जा रहे होते हैं जहाँ पे गाबी पहले से ही होती है। वो गाबी को देख के थोड़े शौक होते हैं, लेकिन गाबी बोलती है मैं यहाँ पे कोई ट्रबल पैदा नहीं करूँगी, मुझे बस फाल्को को दे दो और उसके बाद हम यहाँ से एक तरीके से गायब हो जाएंगे, तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं होगी। ये सुन के आर्मिन दुखी भी होता है और उसे बताता है कि अब ऐसा नहीं हो सकता, और जो भी वहाँ पे हुआ था कि कॉनी फाल्को को लेके चला गया है क्योंकि उसे अपनी माँ को वापस नॉर्मल करना है। और ये सब सुन के गाबी थोड़ा दुखी होती है, लेकिन वो बोलती है मैं फिर भी फाल्को को ऐसे छोड़ नहीं सकती। गाबी आर्मिन को बताती है कि फाउंडिंग टाइटन के लिए तो कुछ भी मुश्किल नहीं है, वो तो कुछ भी कर सकता है, तो तुम eren yeager को बोलो कि वो वापस सबको नॉर्मल बना दे, इंक्लूडिंग कॉनी की मम्मी को भी। जिसके जवाब में आर्मिन बोलता है कि आ, मुझे पता नहीं वो ऐसा कर सकता है कि नहीं, लेकिन अगर उसे करना होता तो उसने अब तक कर दिया होता जो बाकी टाइटन्स है उनको वापस ह्यूमन बना के। तो जिसके जवाब में गाबी बोलती है तुम्हें पता नहीं है तो तुम उससे बात करो, पता करो क्या ऐसे सबका मरना ज़रूरी है, इस आइलैंड को छोड़ के पूरी दुनिया का तबाह होना ज़रूरी है, वो सिर्फ मिलिट्री बेसिस भी तो बस तबाह कर सकता है। और जैसे उसने राइनर का वो आर्मर एकदम से हटा लिया, उसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, वो कोई और सॉल्यूशन भी निकाल सकता है। ये सुन के आर्मिन पूछता है कि राइनर का आर्मर कब हटा, ये एग्जैक्टली हुआ कब, जिसके जवाब में गाबी बताती है कि जैसे ही वो वॉल टाइटन्स बाहर निकले। ये सुन के आर्मिन समझ जाता है कि अगर एरन के कहने का मतलब था उसने सारी हार्डनिंग हार्डनिंग को अंडू कर दिया है, मतलब कि अब जो हमारी जो वो है Annie, जिसको हमने फर्स्ट सीज़न के बाद से देखा ही नहीं है, वो भी अब हार्डनिंग से बाहर आ चुकी है, वो भी अब वापस अपने ह्यूमन फॉर्म में है जो क्रिस्टल से बाहर आ चुकी है। इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ पे ख़त्म हो जाता है और नेक्स्ट एपिसोड का प्रीव्यू दिखाया जाता है। ये एपिसोड एक तरीके से उतना कुछ इसमें हुआ नहीं, बट ये एपिसोड ज़रूरी था, सबकी भावनाओं को दिखाता था। चलो यार आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको ये ब्रेकडाउन पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, कमेंट करके बताना कि आपको अगर कुछ लगा हो, मैंने कोई डिटेल मिस कर दी हो तो। और मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, see you in next video. और यार सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि इससे अच्छा एनीमे कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा।